हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे टॉप टेन सीक्रेट्स और फैक्ट्स अबाउट sana sayyad के बारे में। एंड ये फैक्ट्स काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। इसमें हम सना की age, academic details and birth place ये सब नहीं देखेंगे क्योंकि ये सब अननोन फैक्ट्स नहीं है, ये बहुत लोगों को ऑलरेडी पता है। बट हाँ, इस वीडियो में हम ज़रूर ये देखेंगे कि किस तरह सना को splitsvilla के लिए कॉल आया था एंड वो बिल्कुल भी शो करने में इंटरेस्टेड नहीं थी। पर उससे पहले अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो welcome to News Bee, please subscribe to the channel and hit that bell icon so that आपको हमारे चैनल के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Secret number one, wasn't interested in Splitsvilla at all. Sana का सबसे पहला रियलिटी शो splitsvilla था, ये तो हम सबको पता है। बट जब ये रियलिटी शो के लिए सना को पहले बार अप्रोच किया गया था तब वो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं थी। But finally she ended up doing the show and इस तरह वो टेलीविजन का पार्ट बनी। Secret number two, Sana and Ashwini's bond. हालांकि सना एंड अश्विनी ने हमेशा यही कहा है कि दोनों सिर्फ अच्छे फ्रेंड्स हैं, बट उनके आसपास जो उनके क्लोज फ्रेंड्स थे उनका कहना था कि सना एंड अश्विनी बहुत ही ज़्यादा क्लोज बॉन्ड शेयर करते हैं एंड 2015 में दे वर इनसेपरेबल। दोनों ज़्यादातर साथ में हैंग आउट करते थे एंड इवन इफ वो लोग सीरियस रिलेशन में नहीं होंगे पर for sure they were dating each other. Secret number three, Sana का जो गूगल पे बर्थ ईयर है वो गलत है। तो सना का बर्थ डेट जब आप गूगल करोगे तब वहाँ आपको दिखेगा कि 29 अक्टूबर 1996। 29 अक्टूबर तो सही है बट बर्थ ईयर जो सना का है वो 1994 है एंड ये खुद सना ने काफ़ी बार बोला है। Secret number four, Sana Montana. Sana का निकनेम साना मॉन्टेना था, तो सना को हैना मॉन्टेना जैसा निकनेम उनके फ्रेंड्स ने दिया था जो साना मॉन्टेना था। Secret number five, Sana pilot या डॉक्टर बनना चाहती थी। तो जब सना छोटी थी तब उनके दिमाग में एक्ट्रेस बनना वगैरह नहीं था, बट उन्हें पायलट या डॉक्टर बनना था क्योंकि सबके पेरेंट्स यही प्रोफेशन चूज करने के लिए बच्चों को मोटिवेट करते हैं। तो सना का भी इसलिए बचपन में डिसीजन ये था। Secret number six, after Splitsvilla Sana ने utkarsh से दूरियां बना के रखी। Sana and Utkarsh after Splitsvilla काफ़ी प्रोफेशनल हो गए एंड जो भी splitsvilla के बाद उन्होंने शोज किए उसमें फिर कभी उन्होंने सेम कनेक्शन शेयर नहीं किया। शायद सना तभी सिंगल रहना चाहती थी एंड अपने काम पे फोकस करना चाहती थी। सीक्रेट नंबर सेवन, सना का बड़ा ब्रेक। तो 2015 में जब सना ने splitsvilla किया उसके बाद सना को एक प्रॉपर डेली सोप में काम नहीं मिला। वो सीरियल्स में तो दिखाई देती थी बट वो मेनली वेब सीरीज थे जो लॉन्ग टर्म नहीं होते। बट 2018 में सना को एक प्रॉपर रोल मिला शो में, जिसे वो इवन अपना टीवी डेब्यू शो भी कहती है, और वो रोल उन्हें पापा बाई चांस शो पे मिला। सीक्रेट नंबर एट, सबको लगा था कि सना टेलीविजन इंडस्ट्री छोड़ देगी। जैसे कि हमने आपको बताया 2015 के बाद डायरेक्ट तीन साल बाद सना को एक प्रॉपर शो मिला, बट वो तीन साल का जो फेज था आफ्टर splitsvilla वो स्टेबल नहीं था। हालांकि सना काम कर रही थी बट उनके फैंस उन्हें किसी एक सीरियल में नहीं देख पा रहे थे, जिसके बाद काफ़ी लोगों को लगा कि जिस तरह दूसरे Splitsvilla contestants M I A that is missing in action हो जाते हैं, वैसे ही सना भी ब्रेक ले लेगी टीवी इंडस्ट्री से। बट 2018 में जो उन्हें एक चांस मिला उसके बाद सना इज अनस्टॉपेबल। उन्होंने दिव्य दृष्टि जैसे बड़े-बड़े शोज किए एंड उनका न्यू सीरियल लॉकडाउन की लव स्टोरी भी जल्दी आने वाला है।
सीक्रेट नंबर नाइन, सना का बॉन्ड विद सुबुही। तो सना सुबुही को अपनी बहन जैसी मानती है एंड सुबुही को सना splitsvilla 8 के वक्त ही मिली थी एंड वहाँ ही उनकी पहचान हुई, जिसके बाद उनका कनेक्शन स्ट्रांग हुआ। एंड सुबुही के लिए एक स्पेशल पोस्ट भी सना ने डाला था जो आपको यहाँ स्क्रीन पे दिख जाएगा। एंड कैप्शन में सना ने लिखा, Ain't no friendship like a friendship where you are either confused as siblings or lovers. Miss you Subohi, बहना मेरी। Secret number 10, Sana and Advik का बॉन्ड। सो फैंस इतना ज़्यादा इन दोनों को साथ में देखना पसंद करते हैं कि इवन दिव्य दृष्टि की सीरियल के वक्त भी जब ये दिखाया गया कि दृष्टि एंड रक्षित की जो लव स्टोरी या जो कनेक्शन है वो कंटिन्यू नहीं होगा शो पे, तब शो की टीआरपी डाउन हो गई। बट then इसी वजह से फिर से उनके कनेक्शन को स्टोरी लाइन में लाया गया सो दैट टीआरपी वापस ऊपर चले जाए। बट अद्विक रियल लाइफ में ऑलरेडी मैरिड है एंड उनकी वाइफ का नाम नेहा है। सो सना ने अद्विक के रियल लाइफ को ध्यान में रखते हुए इवन उनकी वाइफ के साथ भी अच्छे रिलेशंस रखे हैं और उन लोग फ्रेंड्स हैं। नहीं तो ऐसा कई बार देखने मिला है कि रियल लाइफ या ऑन स्क्रीन जोड़ी की वजह से रियल लाइफ या ऑफ स्क्रीन जोड़ी में प्रॉब्लम होती है। बट सना काफ़ी कंसिडरेट है एंड इवन उन्होंने वो बॉन्ड अद्विक के वाइफ के साथ मेंटेन करके रखा है सो दैट अद्विक के रियल लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि सना एंड अद्विक के जोड़ी को काफ़ी लोग पसंद करते हैं। So that's it for this video. आप इस बारे में क्या सोचते हैं कि आपका क्या कहना है ये टॉप 10 सीक्रेट्स या फैक्ट्स के बारे में, यह हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और आपके पास कोई ऐसे सना से रिलेटेड सीक्रेट है तो वो भी बताइए। और इवन ये भी कमेंट कीजिए कि ऐसे टॉप 10 सीक्रेट्स कौन से दूसरे स्प्लिट्सविला कंटेस्टेंट्स के बारे में आपको देखना है। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.